जय हिंद aspirants, this is Ahir and welcome back to SSBCrackExams. Bollywood के स्टार rabir kapoor को Enforcement Directorate वालों ने नोटिस जारी किया हुआ है और अक्टूबर 6 तारीख को सुनवाई के लिए बुलवाया हुआ है। उन पर चार्ज ये लगाया गया है कि ऑनलाइन इलीगल बेटिंग ऐप्स और गेम्स को उन्होंने प्रमोट किया हुआ है, पुश किया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा वो ऐप या फिर गेम है और किस तरीके से ये ऐप कंट्रीब्यूट कर रहा था या फिर ऑपरेट कर रहा था, जिसके तहत 5000 करोड़ रुपए इसके ओनर्स ने कमाए हुए हैं बहुत ही कम टाइम में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि Enforcement Directorate ने एक्टर rabir kapoor को बुलाया हुआ है, समन किया हुआ है महादेव online betting केस में। अब उन्होंने पूछा है कि अक्टूबर 6 तारीख को यहाँ पर सुनवाई के लिए आए और उन पर यह चार्ज लगाया गया है कि इलीगल online betting और गेमिंग प्लेटफॉर्म्स को उन्होंने प्रमोट किया हुआ है। और अभी देखकर रुकना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि क्या क्लैरिफिकेशन rabir kapoor देंगे। अब देखिए, महादेव ऑनलाइन बुक जो है वो दरअसल एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स प्रोवाइड करता है इलीगल बेटिंग के लिए, अलग-अलग लाइव गेम्स में, चाहे वो पोकर हो जाए या दूसरे तीन पत्ती वगैरह जैसे कि अलग-अलग कार्ड्स होते हैं, क्रिकेट, बैडमिंटन, टेनिस, फुटबॉल जैसे गेम्स पर भी यहाँ पर बेटिंग्स लगाई जाती है। और आप यकीन नहीं मानेंगे, इवन इंडिया में जो अलग-अलग इलेक्शंस होते हैं स्टेट्स में, वहाँ पर भी बेटिंग यहाँ पर चलाई जाती है इस ऐप में या फिर इस प्लेटफॉर्म पर। अब जाहिर सी बात है कि कई सारे गेम्स यहाँ पर खिलाए जा रहे हैं और मोस्टली ये कहा जा रहा है कि जो प्रमोटर्स हैं इस ऐप के वो ओरिजिनली छत्तीसगढ़ में है, लेकिन एज ऑफ now वो दुबई से काम कर रहे हैं, यानी कि they are based in Dubai. और कहा जा रहा है कि 5000 करोड़ का वेल्थ उन्होंने इस प्लेटफॉर्म से बटोरा हुआ है। थोड़ा बहुत इस ऐप के ऑपरेशन के बारे में देखते हैं। देखिए, एज पर ed जो इन्फॉर्मेशन मिला है वो ये कि महादेव जो है वो mahadev books वो दरअसल वेरियस वेबसाइट्स मेंटेन करते हैं और ऑपरेट करते हैं, और साथ ही साथ कई सारे सेवरल क्लोज्ड ग्रुप्स और चैट ऐप्स भी उनके हाथ में है। अब कोई भी पोटेंशियल सा कस्टमर यहाँ पर हो, एडवर्टाइजमेंट का एक अलग कस्टमर नंबर उन्हें दिया जाता है, वेबसाइट पर वगैरह पर मिलता है, आप उस पर कॉल नहीं कर सकते, सिर्फ व्हाट्सएप पर ही आप यहाँ पर, आ, उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और जैसा ही पोटेंशियल कस्टमर कांटेक्ट करता है तो वहाँ पर उन्हें एक सेपरेट कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए जाते हैं, दो कॉन्टैक्ट नंबर्स। पहला वाला कॉन्टैक्ट नंबर मनी डिपॉजिट करने के लिए और जितने भी पॉइंट्स उन्होंने जीते बेटिंग में उसे कलेक्ट करने के लिए एक यूनिक यूनिक, आईडी भी, यूजर आईडी भी उन्हें बनाकर दी जाती है। और जो दूसरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया जाता है वेबसाइट का, वो जो कुछ भी पॉइंट्स उन्होंने अक्यूमुलेट किए हुए हैं डेसिग्नेटेड आईडीज में, उन्हें एनकैश करने के लिए यहाँ पर दिया जाता है। अब देखिए, जनरली आईडीज जो वो ज़्यादातर वेबसाइट्स laser two four seven dot com हो गया या फिर बेट भाई डॉट कॉम हो गया या फिर क्रिकेट बेट नाइन डॉट कॉम, ये कई सारे ऐसे फ्रॉडुलेंट से वेबसाइट के द्वारा यहाँ पर बेटिंग वगैरह चली जाती है। अब ऑपरेशन जो है कैसे किया जाता है, यहाँ पर बेनामी ट्रांजैक्शन ही ज़्यादातर चलते हैं। ऑपरेशंस के लिए यहाँ पर कलेक्टिव मनी कलेक्ट किया जाता है, यूजर आईडीज क्रिएट किए जाते हैं और क्रीडेंशियल जो कस्टमर्स हैं उन्हें ये आईडीज डिस्ट्रीब्यूट भी किए जाते हैं। और जो कुछ भी मनी भी मिलता है वो सभी पैनल या ब्रांच ओनर्स ही यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
प्लेयर्स जो कुछ भी पैसा डिपॉजिट करते हैं वो बेनामी अकाउंट में ही जाएगा, जो कि ऑनलाइन ही शेयर किया जाएगा। और जैसा ही शेयर किया जाएगा उन्हें एक पैनल या फिर एक हेड ऑफिस जो दुबई में बैठी हुई है वो पैनल या फिर एक कोई एक ब्रांच उन्हें असाइन करेगा और जितने भी पे आउट्स वगैरह होंगे वो भी बेनामी बैंक अकाउंट्स से ही होंगे। अब ये सभी जितने भी बैंक्स हैं, बैंक के अकाउंट्स हैं, वो या तो फ्रॉडुलेंटली ओपन किए गए हैं या फिर किसी ना किसी लोन या कमीशन के बेसिस पर ओपन किए जा चुके हुए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट सी खास बात यह है कि सभी गेम्स यहाँ पर जो खेले जाते हैं वो रिग्ड ही हैं, यानी कि ऑलरेडी डिसाइड हुआ होता है कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। पैनल में कुछ इस तरीके से खेल खेला जाता है कि इनिशियली, अ, ओनर, अ, अमाउंट जो है वो जीतता है, यानी कि जो आईडी बनाकर जिसने पैसा सट्टा लगाया हुआ है वो थोड़ा बहुत इनिशियली जीतता है, इनिशियल प्रॉफिट्स यहाँ पर मिलता है, लेकिन अल्टीमेटली हार ही उसकी होती है। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से भी देखो जो ऐप के ओनर्स हैं उन्हें हर हाल में प्रॉफिट ही मिलता है, वो ना ही एक रुपए ना ही एक कौड़ी यहाँ पर कुछ लूज करते हैं। अब कौन है इस mahadev book के पीछे? देखिए, पुलिस के सोर्सेस के मुताबिक ये ऐप जो है वो 2017 में उन्होंने ऑपरेशंस लॉन्च किए हुए थे और सबसे ज़्यादा ह्यूज इंक्रीज जो है इनके यूजरशिप में वो 2020 कोविड के पैंडेमिक के टाइम में ही आया था और टिल 2022 भी ये स्पाइक लगातार हमें देखने को मिला। सौरभ चंद्रकर जो कि 28 इयर्स के हैं और रवि उप्पल जो कि 43 इयर्स के हैं, दोनों छत्तीसगढ़ भिलाई के हैं, लेकिन एज ऑफ नाउ दोनों ही दुबई में बेस्ड हैं। अ, वो वहां पर बैठकर ये सभी ऑपरेशंस कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि दोनों के हाथ में ही 80% ऑफ द कंट्रोल है प्रॉफिट्स का, ऑपरेशंस वगैरह का, और चंद दिनों में ही या फिर चंद सालों में ही 5000 करोड़ रुपए उन्होंने इस ऐप से कमाए हुए हैं। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ में इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior Written is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।